पढ़ने वाले हैं ANIMAL HUSBANDRY के बारे में, पशुपालन के बारे में अपन पढ़ेंगे। पशुपालन के दो टॉपिक अपन पहले पढ़ चुके हैं, जिसके अंदर अपन ने पशुओं का सिलेक्शन देखा था, कैसे पशुओं का चयन किया जाता है। दूसरा टॉपिक अपन ने देखा था पशुओं का आमाशय के आधार पर वर्गीकरण, रूमिन जो एनिमल्स हैं उनका, उनके स्टमक के अकॉर्डिंग कैसे उनका क्लासिफिकेशन किया गया है, किस किस तरीके से उनको रखा गया है, ये लास्ट क्लास में अपन ने पढ़ लिया था। हेमराज कह रहे हैं राम राम, बहुत अच्छा, राम राम जी भाई, hello hi very good evening. चलिए अब अपन स्टार्ट कर लेते हैं अपना जो टॉपिक है, छोटा सा टॉपिक है आज जो अपन पढ़ने वाले हैं, बिल्कुल छोटा सा शॉर्ट एंड स्वीट टॉपिक है, लेकिन उसके अंदर से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। किस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कैसा लेवल रहता है, बनने वाले सभी तरह के क्वेश्चंस हैं वो मैं आपको बताऊंगी। क्वेश्चन बताने से पहले मैं आपको इस टॉपिक के बारे में पूरा डिटेल से पढ़ाऊंगी। डिटेल से पढ़ने के लिए अपन देखते हैं, सबसे पहले इस हेडिंग को ही अपन समझ लेते हैं कि ये हेडिंग क्या है, इसके अंदर क्या चीज अपन करने वाले हैं, क्या पढ़ने वाले हैं। तो नाम से पता चल रहा है पशुओं में क्या करना, सींग रोधन करना। एक जब अपन ने टर्मिनोलॉजी पढ़ी थी तो उस टाइम एक टर्म आया था, पशुओं में सींग रोधन करना या सींग हटाने को क्या कहा जाता है, उस टाइम अपन पढ़ चुके हैं, बता सकते हैं आप लोग अगर आपने अच्छे से पढ़ा है, फर्स्ट क्लास अगर आपने थ्योरी क्लास अटेंड की है तो बताइए मुझे। राम राम पदमचंद है, राम राम ऋतिक है, गुड इवनिंग। लक्ष्मण है, thank you. Shiv Sharma very good evening. चलिए देखिए, पशुओं में सींग रोधन है उसको क्या कहा जाता है, डी हॉर्निंग कहा जाता है। इसके अलावा इसको डिसबडिंग भी कह सकते हैं, डी हॉर्निंग या डिसबडिंग। डी हॉर्निंग का मतलब भी सींग हटाना ही होता है और डिसबडिंग का मतलब भी क्या होता है, सींग हटाना ही होता है। तो ये जो दिखाई दे रहा है पशु के अंदर, ये इमेज आपको दिखाई दे रही है, इससे साफ साफ पता चल रहा है कि पशुओं में सींग हटाने को क्या कहते हैं, डिसबडिंग या डी हॉर्निंग के नाम से जाना जाता है। अब अपन बात करते हैं कि इसके मेथड्स क्या-क्या होते हैं, कितने मेथड्स होते हैं जिनके थ्रू पशुओं में सींग रोधन किया जाता है। तो इसके लिए पांच तरीके होते हैं। पांच तरीके कौन-कौन से होते हैं तो पहले अपन देख लेते हैं पांचों तरीकों के नाम। सबसे पहला तरीका आता है रासायनिक विधि। पहला तरीका आता है रासायनिक विधि, जिसे केमिकल मेथड के नाम से भी जाना जाता है। रासायनिक विधि से पशु में क्या किया जाता है, सींग रोधन या डीहॉर्निंग की जाती है। पहला मेथड आता है रासायनिक विधि। दूसरा तरीका अपन देखते हैं, दूसरे तरीकों के कहते हैं गरम छड़ द्वारा, हॉट आयरन मेथड इसे कहा जाता है, गरम छड़ द्वारा या हॉट आयरन मेथड।
ये कोर्स जो है वो पहले अपन हिंदी मीडियम में पढ़ेंगे, उसके बाद जो इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं जब ये कोर्स कंप्लीट हो जाएगा तो बाद में अपन इंग्लिश में भी जो सेम चीज मैं आपको हिंदी में पढ़ा रही हूँ वो सेम चीज आपको इंग्लिश में पढ़ाऊंगी। तो जो इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं वो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। लास्ट में अपन जो है इसके ये कोर्स अपन हिंदी मीडियम का होने के बाद में अपन इंग्लिश मीडियम भी पढ़ेंगे। तो ये वैसे मैं साथ का साथ टर्म आपको बताते हुए जा रही हूँ, प्योर इंग्लिश मीडियम अपन इसके बाद में पढ़ेंगे। थर्ड जो मेथड आता है गर्म छड़ द्वारा आता है। थर्ड मेथड आता है इलेक्ट्रॉनिक डी हॉर्नर यंत्र द्वारा। थर्ड मेथड है इलेक्ट्रॉनिक डी हॉर्नर मेथड या इलेक्ट्रॉनिक डी हॉर्नर विधि। नाम से ही पता चल रहा है इसमें जो डी हॉर्नर है, डी हॉर्नर का मतलब नाम से पता चल रहा है हॉर्न को हटाने वाला जो इक्विपमेंट है, यंत्र है, वो डी हॉर्नर कहलाएगा। तो डी हॉर्नर, इलेक्ट्रॉनिक डी हॉर्नर विधि इसको नाम से जाना जाता है। इसके बाद फोर्थ मेथड अपन देखते हैं, पांच चौथा तरीका होता है वो क्या होता है, तो चौथे तरीके का नाम आता है इलास्टेटर या रबर बैंड मेथड। चौथा तरीका आता है इलास्टेटर या रबर बैंड। इलास्टिक होता है, इलास्टिक को क्या कहते हैं हिंदी में, रबर कहते हैं, और इलास्टिक से ही नाम आया है इस मेथड का इलास्टेटर, और हिंदी में इसे कहते हैं रबर बैंड मेथड या रबर बैंड विधि। और जो पांचवा तरीका आता है वो पांचवा तरीका क्या आता है पशु के अंदर, एक तो फर्स्ट रासायनिक विधि, दूसरा गर्म छड़ द्वारा iron rod method, electronic dehorner method, fourth आता है इलास्टेटर मेथड, और फिफ्थ आता है आरी द्वारा। आरी द्वारा जो है इसको इंग्लिश में कहते हैं सौ मेथड, आरी द्वारा, आरी विधि या आरी द्वारा। ये पांच तरीके होते हैं जिनके द्वारा पशुओं में सींग रोधन आसानी से किया जा सकता है। अलग अलग पशु के लिए अलग अलग मेथड होता है, कौन सा मेथड सबसे बेस्ट होता है, किस मेथड में कौन से पशु के लिए ये विधि है वो उपयोगी होती है, इन सब के बारे में अपन इस टॉपिक में डिस्कस करने वाले हैं। तो एक एक करके अपन जो है इस टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे। राघव कह रहे हैं वेरी गुड इवनिंग। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं अपन। फर्स्ट बात करते हैं अपन इस मेथड के अंदर पहला मेथड आता है रासायनिक विधि। रासायनिक विधि में किस तरीके से पशु में सींग रोधन किया जाता है, डीहॉर्निंग की जाती है, तो नाम से ही पता चल रहा है क्या यूज करते हैं इसमें, रसायन यूज करते हैं, केमिकल का यूज किया जाता है पशुओं में सींग रोधन करने के लिए। सींग रोधन करने के लिए इस विधि में क्या करेंगे, पशु के अंदर पहले तो अपन देख लेते हैं कि ये मेथड है किन पशुओं में उपयोगी होता है, कौन से पशु में किस एज के पशु होते हैं जिनके अंदर ये मेथड यूज किया जाता है। तो ये विधि जो है वो गाय व भैंस में प्रचलित होती है। किन के अंदर प्रचलित है रासायनिक विधि? गाय व भैंस में प्रचलित तरीका होता है। गाय और भैंस के अंदर किस उम्र में किया जाता है प्रचलित विधि है, और किस उम्र में किया जाता है, कब सबसे बेस्ट माना जाता है सींग रोधन करना, तो इसके लिए जो उपयुक्त उम्र मानी जाती है वो मानी जाती है सात से पंद्रह दिन। अब सात से पंद्रह दिन मान लो ऑप्शन के अंदर नहीं आए तो आपके ऑप्शन में क्या आ सकता है, एक से दो सप्ताह आ सकता है। तो इतना तो पहचान सकते हैं, इतना तो कॉमन सेंस लगा सकते हैं, लेकिन फिर भी मान लो कई बार एग्जाम में याद नहीं आता है, थोड़ा डिप्रेशन रहता है, अपने ऊपर प्रेशर रहता है कि अपने को इतने सारे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, जो ज्यादा इजी क्वेश्चन होता है वो अपन क्या होता है, वो ये वाला कारण होता है, अपने को दिखाई नहीं देता है क्या लिखा हुआ है। तो इसके लिए अपने को अगर पढ़ा हुआ रहेगा तो अपन आसानी से याद रख सकते हैं। तो सात से पंद्रह दिन को ही अपन क्या कह सकते हैं, वन टू टू वीक्स कहते हैं। साथ का साथ नोट्स बनाते हुए चलना है ताकि किसी तरह से कोई प्रॉब्लम नहीं है। लास्ट में जाके आपको ऐसा नहीं हो कि इतना सारा मैटर हो गया, आप नोट्स कैसे बनाएं, अब फिर फोन करोगे कि मैम पीडीएफ सेंड करवा दो, मैम नोट्स कैसे मिल सकते हैं। तो साथ का साथ आपको नोट्स बनाते हुए चलना है ताकि किसी तरह से कोई प्रॉब्लम नहीं आए। साथ का साथ छोटे छोटे टॉपिक है, ज्यादा लिखना ही नहीं है और आसानी से आप पूरा जो ANIMAL HUSBANDRY है उसको कोर्स कवर कर सकते हैं। तो ये अपने दूसरा पॉइंट हो गया। इसके अंदर पहला पॉइंट है गाय व भैंस में प्रचलित विधि है, दूसरा उपयुक्त उम्र सात से पंद्रह दिन होती है। तीसरा इसके अंदर पॉइंट अपन याद रखें कि ये पशुओं में सींग रोधन का वैज्ञानिक और सबसे उपयुक्त तरीका है। वैज्ञानिक मेथड भी है, वैज्ञानिक विधि भी है सींग रोधन की। और चौथा पॉइंट अपन याद रखें कि सर्वाधिक उपयुक्त तरीका भी है, सर्वाधिक बेस्ट मेथड भी है, सर्वाधिक उपयुक्त विधि भी है। अब इसके अंदर अपन बात करें कि ये तो अपन ने देख लिया, ये सारे तरीके, ये सारे पॉइंट्स तो अपन याद रख सकते हैं, लेकिन इसमें कैसे सींग रोधन किया जाता है वो अपने को मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है। कौन सा केमिकल यूज करते हैं, क्योंकि इस मेथड का नाम ही रासायनिक मेथड है। तो इसके अंदर अपन बात करते हैं कि किस किस तरीके से किया जाता है। तो देखिए ये जो दिखाई दे रही है इमेज आपको, इसके अंदर ये एक रोड दिखाई दे रही है। ये जो है वो इस तरीके से रोड होती है जिसके ऊपर आगे वाला जो पोर्शन होता है वो किस धातु का बना हुआ होता है, कास्टिक पोटास या फिर NaOH का होता है, कास्टिक पोटास, KOH या फिर सोडियम हाइड्रोक्साइड, कास्टिक पोटास या सोडियम हाइड्रोक्साइड का बना हुआ होता है। इस रसायन की छड़ काम में ली जाती है, सोडियम हाइड्रोक्साइड केमिकल इसमें यूज किया जाता है। ये रसायन इसके लिए उपयोगी होता है पशु में सींग रोधन के लिए, NaOH इसे कहते हैं, शॉर्ट में इसको याद रख सकते हैं, ये KOH आता है। तो ये अपने जो है इसके अंदर केमिकल की कैसे इसमें रोड ली जाती है, एक रोड ली जाती है जिसके ऊपर या तो कास्टिक पोटाश या सोडियम हाइड्रोक्साइड का लेप लगा हुआ रहता है, या फिर इसी धातु की ये रोड है वो आगे से बनी हुई होती है और इसको गर्म करके पशु के सींग कलिका पर इस तरीके से दागा जाता है। किस उम्र में दागते हैं, तो सात से पंद्रह दिन की आयु है। ऐसे इसके अंदर सींग बड़े नहीं होते हैं, सात से पंद्रह दिन की आयु में सिर्फ इतने से सींग होते हैं, इस तरीके से हॉर्न बड़ी होती है, इसी कारण इसे डिसबडिंग कहा जाता है। तो इस तरीके से पशु का जो सींग कलिका होती है इसके ऊपर इस आयरन रोड को दागा जाता है गर्म करने के बाद, और तब तक इसको दबा के रखते हैं, तब तक उसको घुमाया जाता है, तब तक इसको रब करते हैं, रगड़ा जाता है, जब तक कि इसके अंदर से जो इसकी सींग कोशिकाएं हैं इनमें से ब्लड नहीं आ जाए। जब इसके अंदर ब्लड आ जाता है तब क्या होता है, इसको छोड़ दिया जाता है और क्या हो जाता है, पशु में सींग रोधन की प्रक्रिया है वो समाप्त हो जाती है। तो इस मेथड के अंदर इस तरीके से पशु में सींग रोधन किया जाता है। ये सबसे बेस्ट तरीका माना जाता है क्योंकि इसके अंदर केमिकल यूज करने के कारण, इस तरह से ये केमिकल यूज करने के कारण पशु में किसी तरह से इन्फेक्शन नहीं होता है। इस कारण ये सबसे उपयुक्त और वैज्ञानिक तरीका माना जाता है। एग्जाम में क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि पहला पहली चीज पूछ सकते हैं कि गाय व भैंस के लिए प्रचलित विधि कौन सी है सींग रोधन की, तो कौन सी विधि सबसे प्रचलित मानी जाती है? पहला पॉइंट है रासायनिक विधि। दूसरा क्वेश्चन पूछा जा सकता है सींग रोधन के लिए सबसे उपयुक्त उम्र क्या मानी जाती है, तो सात से पंद्रह दिन मानी जाती है। मान लो इसी पशु के सींग जो है वो हॉर्न है वो इस तरीके से बड़े आकार के होंगे, तो क्या इस मेथड से सींग रोधन किया जा सकता है क्या? बिल्कुल नहीं किया जा सकता है। इसी कारण सबसे बेस्ट टाइम होता है सात से पंद्रह दिन। इसके बाद अपन देखते हैं, ये प्रद्युमन कुछ क्वेश्चन पूछ रहे हैं, मैम एनसीईआरटी में करण स्विस और करण फ्रिज में इंडियन ब्रीड साहिवाल दे रखी है। आ, ये जो करण फ्रिज और करण स्विस है वो संकर नस्लें हैं, याद रखना है आपको, ये संकर नस्लें। और साहिवाल एक इंडियन ब्रीड है, उसका पाकिस्तान उत्पत्ति स्थान है, लेकिन वो आईएआरआई न्यू दिल्ली से डेवलप की गई है। इस कारण इसका इसका जो ब्रीड आती है ये किसके अंदर रजिस्टर्ड ब्रीड मानी जाती है, इंडिया के अंदर रजिस्टर्ड ब्रीड मानी जाती है। इंडियन पांच रजिस्टर्ड ब्रीड है, गेर, साहिवाल, राठी, लाल सिंधी और देवनी। ये पांच ब्रीड है वो किसके अंदर आती हैं, वो इंडियन ब्रीड्स के अंदर आती हैं। जब गाय की नस्लें पढ़ेंगे अपन तो पूरा डिटेल में विद ट्रिक आपको बताऊंगी मैं कैसे याद रखना है। अभी के लिए आप इतना ही याद रखें इसको, ठीक है, क्लियर प्रद्युम्न, क्लियर है? हाँ, चलिए आगे नेक्स्ट अपन बात करते हैं आगे। जय श्री कृष्णा मीनाक्षी। अब देखते हैं, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर कीजिए। Payal Sahu, good evening, good evening everyone. हाँ, अब अपन बात करते हैं, इस अपने टॉपिक पे आते हैं। चलिए देखिए, गाय व भैंस में प्रचलित तरीका है उपयुक्त उम्र। देखिए अपन ने ये मेथड जो है वो एक वैज्ञानिक विधि मानी जाती है, सबसे उपयुक्त मेथड भी होता है पशुओं में सींग रोधन का। तो अपने को देखो दिखाई दे रहा है सात से पंद्रह दिन की आयु में किया जाता है, इसका मतलब सात से पंद्रह दिन की आयु में पशु कैसे होंगे, बिल्कुल छोटे ही होंगे। तो इस कारण ये एग्जाम में क्वेश्चन आया है कि छोटे बछड़ों के अंदर गाय और भैंस के जो छोटे बछड़े होते हैं उनके अंदर सींग रोधन के लिए कौन सा तरीका अपनाया जाता है, तो कौन सा तरीका अपनाते हैं, रासायनिक विधि है वो अपनाई जाती है। इसके बाद अपन बात करते हैं इसके अंदर कौन सा रसायन काम में लेते हैं, तो देखिए कास्टिक पोटास और सोडियम हाइड्रोक्साइड रसायन की रोड है, छड़ है, वो काम में ली जाती है सींग रोधन करने के लिए। किस तरीके से करते हैं दिखाया मैंने, जब तक ब्लड नहीं आ जाए तब तक उस आयरन रोड को रगड़ा जाता है, जब ब्लड आ जाता है तो उसको रगड़ना बंद कर देते हैं और इससे क्या होता है, सींगों की कोशिकाएं ऊपर से जल जाती हैं और सींग आगे ग्रोथ नहीं कर पाते हैं, उनकी वृद्धि है वो रुक जाती है और इसी को क्या कहा जाता है, सींग रोधन कहा जाता है। इसके अंदर मान लो देखो मैंने दो आपको रसायन के नाम बताए हैं, अगर ऑप्शन के अंदर दोनों रसायन आ जाते हैं, मान लो सींग रोधन के लिए पूछा जाए तो फर्स्ट प्रायोरिटी किसको देनी है आपको, कास्टिक पोटास को देनी है। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, जिसके अंदर जो है वो कौन सा ऑप्शन दिया गया था, कास्टिक पोटास दिया गया था। तो ये आपको ध्यान रखना है। रासायनिक विधि में सींग रोधन के लिए कौन सा मेथड अपनाया जाता है और कौन सा रसायन उपयोगी होता है, कास्टिक पोटास। अब सेकंड मेथड पे आते हैं, गरम छड़ द्वारा। गरम छड़ द्वारा जो है इसे हॉट आयरन मेथड भी कहा जाता है। नाम से ही पता चल रहा है इसमें जो रोड है वो हॉट आयरन रोड होती है। इस आयरन रोड को कैसे किया जाता है, तो गरम करके किया जाता है। तो सेम मेथड होता है जो रासायनिक विधि में अपन ने देखा, सेम उसी तरीके से उनके अंदर भी क्या किया जाता है, सींग रोधन किया जाता है। इसके अंदर किसी तरह से रासायनिक रोड नहीं होती है, सिर्फ लोहे की गरम रोड होती है। उस लोहे की गरम छड़ के द्वारा पशु में सींग रोधन किया जाता है। अब गरम छड़ के द्वारा किसी तरह का केमिकल यूज नहीं करेंगे तो पशु में क्या हो जाता है, इन्फेक्शन का खतरा रहता है। अगर इन्फेक्शन होगा तो किस तरीके से होगा, पशु के सींगों में कीड़े पड़ जाते हैं और पशु जो है वो इससे प्रभावित होता है। तो इसी कारण ये मेथड जो है वो कैसा तरीका नहीं है, सुरक्षित तरीका नहीं है, बेस्ट तरीका नहीं माना जाता है। तो ये सुरक्षित विधि नहीं है। और इसके अंदर क्यों सुरक्षित नहीं है, तो पशु में कीड़े पड़ने का खतरा रहता है, पशु में कीड़े पड़ने का खतरा रहता है, कीड़े पड़ने का खतरा रहता है। सेम है उसी का, उसी तरीके से की जाती है रासायनिक तरीके से, लेकिन इसके अंदर सिर्फ यही खतरा रहता है कि पशु के सींगों में खतरा रहता है, सींगों में कीड़े पड़ने की संभावना बढ़ जाती है। वैसे ग्रामीण स्तर पर जो है आपने देखा होगा इसी तरीके से सींग रोधन किया जाता है, लेकिन वो बाद में करने के बाद उनमें देखा होगा आपने कई बार पशु के सींगों में कीड़े पड़ जाते हैं, उनके घाव गहरे हो जाते हैं, कई दिनों तक वो सही नहीं हो पाते हैं। तो वो यही कारण रहता है। उसमें आयरन रोड को गर्म करके पशु के सींग पर रगड़ा जाता है, जिससे सींग कोशिकाएं तो जल जाती हैं लेकिन आसपास की स्किन है वो भी जल जाती है और स्किन जलने के कारण इन्फेक्शन हो जाता है और आयरन रोड इन्फेक्शन करने के कारण ही उनके अंदर कीड़े पड़ने का खतरा बढ़ जाता है। इस कारण इस मेथड को यूज नहीं करते, करते हैं, ये बेस्ट मेथड नहीं माना जाता है। अगला अपन थर्ड मेथड की बात करते हैं। तीसरा तरीका आता है इलेक्ट्रॉनिक डी हॉर्नर यंत्र द्वारा। इलेक्ट्रॉनिक डी हॉर्नर यंत्र है वो किस तरीके से किया जाता है, उसके अंदर कैसे पशु में सींग रोधन करते हैं, तो देखिए इलेक्ट्रॉनिक डी हॉर्नर यंत्र है, नाम से पता चल रहा है ये किससे चलने वाला है, लाइट से चलने वाला होता है। लाइट से चलने वाला है तो इसके अंदर अपने को टेम्परेचर याद रखना है कि कितना गर्म करते हैं, कितने टेम्परेचर पर गर्म किया जाता है। नॉर्मली रासायनिक मेथड में ज्यादा टेम्परेचर याद रखने की जरूरत नहीं है अपने को, उसके अंदर सिर्फ केमिकल का नाम याद रखना है। इसके अंदर अपने को क्या याद रखना है, इस कितने टेम्परेचर पर कितने टाइम के लिए रखा जाता है, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉनिक डी हॉर्नर विधि है। इसके अंदर जो डी हॉर्नर यंत्र होता है वो ऐसा दिखाई देता है। कैसा होता है डी हॉर्नर यंत्र, इस तरीके से ये डी हॉर्नर यंत्र दिखाई देता है। इस विधि के अंदर क्या किया जाता है, डी हॉर्नर यंत्र को है, इस विधि में डी हॉर्नर यंत्र को पूछा जाए पशु में सींग रोधन के लिए उपयुक्त यंत्र का क्या नाम है, तो यंत्र का नाम क्या है, डी हॉर्नर यंत्र उपयोगी होता है सींग रोधन के लिए। इस विधि में डी हॉर्नर यंत्र को 1000 डिग्री फ़ारेनहाइट पर 1000 डिग्री फ़ारेनहाइट पर गर्म करके 1000 डिग्री फ़ारेनहाइट पर गर्म करते हैं और करके 10 सेकंड तक सींग कलिका पर रखा जाता है। 10 सेकंड तक, सिर्फ 10 सेकंड के लिए ही रखते हैं। जो पशु की हॉर्न बर्ड होती है उस पर रखा जाता है और सींग कलिका पर रखने से क्या हो जाती है, सींगों की आगे की कोशिकाएं हैं वो जल जाती है और आगे ग्रोथ नहीं कर पाती है, तक सींग कलिका पर रखा जाता है, जिससे सींग कोशिकाएं जल जाती है, जिससे सींग कोशिकाएं हैं वो ग्रोथ नहीं कर पाती है और जल जाती हैं, सींग कोशिकाएं जल जाती हैं। ये अपने को याद रखना है इसके अंदर। तो दो चीज इसमें, दो पॉइंट आपको याद रखने हैं। पहली चीज पूछी जाती है इसके अंदर जो डीहॉर्नर यंत्र है उसको कितने टेम्परेचर पर गर्म किया जाता है, तो 1000 डिग्री फ़ारेनहाइट पर डीहॉर्नर यंत्र को गर्म करते हैं। और कितने टाइम में सींग रोधन हो जाता है, तो सिर्फ 10 सेकंड में सींग रोधन में जो है वो पशु में सींग रोधन है वो हो जाता है। 10 सेकंड तक ही सींग कलिका पर रखा जाता है, जिससे सींगों की कोशिकाएं जल जाती है और पशु के सींग आगे ग्रोथ नहीं कर पाते हैं। इसी प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, इलेक्ट्रॉनिक डीहॉर्नर यंत्र विधि भी कहा जाता है। मान लो इसके अंदर आपके टेम्परेचर है वो डिग्री सेल्सियस में पूछ लिया जाए तो डिग्री सेल्सियस में बदलने का फॉर्मूला है वो बता देती हूँ मैं आपको कन्वर्ट करने का। देखिए F माइनस बत्तीस बटे नौ बराबर सी बटा पाँच, इससे आप दोनों में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर डिग्री फ़ारेनहाइट में दिया हुआ तो सेल्सियस में चेंज कर सकते हैं, अगर डिग्री सेल्सियस में दिया हुआ हो तो उसको फ़ारेनहाइट में भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर ये मैं आपको फॉर्मूला लिख रही हूँ, कल आप निकाल के देखना अच्छे से, नहीं आए तो जब अपना टेम्परेचर वाला टॉपिक आएगा, बॉडी टेम्परेचर आएगा, तो उस टाइम आपको कन्वर्ट करके बताऊंगी। अभी इसके अंदर इतना ही याद रखें, क्योंकि ये जो अपना डी हॉर्नर यंत्र है वो सिर्फ क्या है कि इसके अंदर से फ़ारेनहाइट में पूछा जाता है, तो इतना ही याद रखना है। चलिए ये अपना नेक्स्ट जो है नेक्स्ट मेथड अपन देखते हैं। ये इलेक्ट्रॉनिक डी हॉर्नर यंत्र है। अब अपना अगले अगला टॉपिक, अगला जो मेथड है वो अपन देखते हैं। उससे पहले वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, आपके जितने भी ग्रुप हैं उनमें शेयर कीजिए। और अगली जो क्लास है वो सोनू सर की क्लास होने वाली है। इस ANIMAL HUSBANDRY की क्लास के बाद में सोनू सर आपके हॉर्टिकल्चर की क्लास लेने वाले हैं, जिसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आपको बताने वाले हैं। चलिए नेक्स्ट अगला देखते हैं अपन। फोर्थ मेथड आता है इलास्ट्रेटर या रबर बैंड विधि, इलास्टेटर या रबर बैंड विधि है, उसमें क्या काम में लेते हैं? इलास्टिक काम में लेते हैं। क्या चीज काम में ली जाती है? इलास्टिक काम में ली जाती है। टिक फीवर प्रोटोजोआ जनित रोग है। जो अपना टॉपिक चल रहा है उसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछो, मैं आपको हर एक टॉपिक है वो हर एक पॉइंट आपको बारीकी से बताऊंगी। तो जो अभी टॉपिक चल रहा है पहले आप उसी के बारे में क्वेश्चन करके पूछ लीजिए। चलिए आगे नेक्स्ट, इलास्टेटर या रबर बैंड विधि कौन से पशुओं में उपयोगी होती है और किस कंडीशन में यूज की जाती है? तो ये जो मेथड होता है वो छोटे सींग वाले पशुओं में उपयोगी होता है। कौन से पशुओं में? जिनके सींग छोटे होते हैं, छोटे सींग वाले पशुओं में उपयोगी वाले पशुओं में उपयोगी होता है। अब छोटे सींग किनके होते हैं और कितने छोटे होते हैं? तो सींग तो बहुत बड़े होते हैं पशुओं के अंदर, कुछ पशुओं में तो इतने बड़े सींग होते हैं, कुछ पशुओं के अंदर इतने बड़े होते हैं, कुछ पशुओं में इतने बड़े होते हैं, कुछ पशुओं में इतने बड़े होते हैं। तो हर एक पशु में सींगों की लंबाई अलग अलग होती है। तो किसको अपन छोटा कहेंगे? तो देखें अपन कौन से छोटे पशु होते हैं। तो अपन बात करते हैं जिन पशुओं के सींगों की लंबाई है वो 10 सेंटीमीटर तक होती है। कितनी होती है? 10 सेंटीमीटर तक लंबे सींग वाले जो पशु होते हैं उनके अंदर ये मेथड यूज किया जाता है। तो 10 सेंटीमीटर तक एक तो गाय भैंस के जो छोटे उम्र के पशु होते हैं उनके अंदर होता है, दूसरा कौन से पशु में होता है? तो भेड़ और बकरी होती है उनके अंदर भी क्या होता है, छोटे सींग होते हैं, उनके अंदर लंबाई इतनी ज्यादा बड़ी नहीं होती है, इतने ही बड़े सींग पाए जाते हैं, 10 सेंटीमीटर या उससे थोड़े से बड़े होंगे। तो उन पशुओं के अंदर ये उपयोगी तरीका होता है। उनके अंदर क्या किया जाता है, पशु के जो सींग होते हैं उनकी जो जड़ होती है, देखो दिखाई दे रहा है इस इमेज में आपको, पशुओं के सींगों की जड़ है उसके अंदर टाइट इलास्टिक पहना दिया जाता है, रबर बैंड पहना दिया जाता है। हाँ चलिए देखते हैं इसके अंदर क्या होता है, रबर बैंड होता है वो टाइट पहनाया जाता है, इलास्टिक टाइट पहनाते हैं, जिसके कारण क्या होता है धीरे धीरे करके जो है वो ब्लड सर्कुलेशन रुक जाता है। सींगों की सींगों की लंबाई 10 सेंटीमीटर तक उपयोगी होती है, तक के लिए उपयोगी मेथड होता है। इसके अंदर सींग रोधन में धीरे धीरे करके तीन से छह सप्ताह का समय लगता है। तो समय कितना लगता है अपन याद रख सकते हैं, तीन से छह सप्ताह का लगता है। कितने टाइम में ये सींग अपने आप गिर जाते हैं? देखो सींगों के अंदर इलास्टिक टाइट रबर बैंड पहना देंगे तो क्या होगा, धीरे धीरे करके इनमें ब्लड सर्कुलेशन रुकेगा और ब्लड सर्कुलेशन रुकने के कारण इनके सींग जो है वो नीचे गिर जाते हैं। लेकिन कितने टाइम में नीचे गिरते हैं, कितना समय लगता है? तो तीन से छह सप्ताह का समय इसमें सींग रोधन में लगता है। तो पूछा जाए इस टॉपिक में से, इस मेथड में से क्वेश्चन कि छोटे सींग वाले पशुओं में कौन सा मेथड है सींग रोधन के लिए उपयोगी होता है, तो इलास्टेटर या रबर बैंड विधि। दूसरा क्वेश्चन इसमें पूछा जा सकता है, छोटे सींग वाले पशुओं का नाम भी दे सकते हैं कि भेड़ व बकरी के अंदर सींग रोधन हेतु उपयोगी तरीका कौन सा होता है, तो कौन सा तरीका होता है, इलास्टेटर या रबर बैंड विधि। अगला क्वेश्चन इसमें पूछा जा सकता है, मान लो सींग छोटे नहीं देकर सींगों की लंबाई दे दी जाए कि 10 सेंटीमीटर तक लंबे सींग वाले पशुओं में कौन सा मेथड यूजफुल है, कौन सा मेथड उपयोगी होता है, तो कौन सा मेथड है, इलास्टेटर या रबर बैंड विधि। नेक्स्ट अपन बात करते हैं इसमें सींग रोधन में समय कितना लगता है, तो तीन से छह सप्ताह में धीरे धीरे करके ब्लड सर्कुलेशन रुकता है, जिसके कारण सींग अपने आप नीचे गिर जाते हैं। एक आप अपनी भी बात करें, अपनी एक फिंगर है उसके अंदर मान लो आप टाइट इलास्टिक पहन लोगे तो थोड़े टाइम में क्या हो जाता है, अपनी अंगुली है वो सफेद पड़ जाती है, क्योंकि क्या होता है उसके अंदर ब्लड सर्कुलेशन रुक जाता है। तो सेम चीज यहीं पर होती है, पशुओं के अंदर भी ब्लड सर्कुलेशन रुक जाता है और धीरे धीरे करके ब्लड सर्कुलेशन रुकने के कारण सींग अपने आप नीचे गिर जाते हैं। लेकिन ये बहुत ही पेनफुल मेथड होता है, दर्दयुक्त विधि होती है, क्योंकि धीरे धीरे करके ब्लड सर्कुलेशन रुकता है, जिसके कारण पशु को दर्द भी होता है। तो इसके बारे में इतनी चीज अपने को याद रखनी है। अगला अपन बात करते हैं नेक्स्ट पांचवा तरीका आता है, लास्ट तरीका आता है आरी द्वारा। सौ मेथड इसको कहते हैं। इसके अंदर आरी काम में ली जाती है। आरी जो है वो अलग अलग तरीके की होती है। एक तो आप देखते हैं कि एक तो लकड़ी काटने वाली आरी होती है, एक सीजर टाइप आरी भी होती है। तो इस तरीके से सीयर और लकड़ी काटने वाली दोनों तरह की आरी हो सकती हैं, उन दोनों तरीकों से काटा जा सकता है। इसके अंदर ये कौन से पशुओं के अंदर उपयोगी होता है, तो जिन पशुओं के अंदर सात से पंद्रह दिन आयु होगी, क्या उनके अंदर इतने बड़े सींग होंगे कि उनको आरी से काटने की जरूरत पड़ेगी? नहीं होंगे। उनके अंदर उस प्रक्रिया को अपन क्या कहेंगे, डिसबडिंग कहेंगे। उनके अंदर बड होती है, छोटी कलिका होती है। जबकि अपन यहाँ पर क्या पढ़ रहे हैं, आरी के द्वारा काट रहे हैं, तो बड़े सींग वाले पशुओं में उपयोगी होता है। तो अपन बड़े सींग वाले पशु कौन से होंगे, जिनकी उम्र ज्यादा होगी, या छोटे पशुओं के अंदर भी सींग बड़े हो सकते हैं, लेकिन अपन क्या देख सकते हैं, क्या पॉइंट आ सकता है, तो अधिक उम्र वाले या फिर बड़े सींग वाले, अधिक उम्र वाले या बड़े सींग वाले पशुओं में उपयोगी तरीका, बड़े सींग वाले पशुओं में उपयोगी विधि। अब इसके अंदर अपने को याद रखने की जरूरत नहीं है कि कितने बड़े सींग होंगे, किस उम्र में काटा जाएगा, सीधा सा नाम से ही पता चल रहा है कि जिनके सींगों की लंबाई बहुत ज्यादा होगी उनके अंदर इस तरीके से पशु में सींग रोधन कर दिया जाता है। तो ये अपने पांचों तरीके हो गए, पांचों मेथड हो गए पशु में सींग रोधन के या डी हॉर्निंग के या डिसबडिंग के। इसका कारण क्या होता है, अब अपन ने पूरे मेथड तो देख लिए, अपन ने पूरे तरीके तो देख लिए, लेकिन अभी तक अपन ने को क्या नहीं पता चला है कि पशुओं में सींग रोधन किया क्यों जाता है। तो जब मैंने आपको इसकी टर्मिनोलॉजी का टर्म बताया था, डी हॉर्निंग किसको कहते हैं, तब मैंने आपको बताया था। एक बार फिर से बता देती हूँ डी हॉर्निंग क्यों किया जाता है। तो कई पशुओं के अंदर क्या होता है, पशु जो है वो आक्रामक पशु होते हैं। आक्रामक पशु होते हैं तो उनके अंदर क्या होता है, वो आपस में लड़ते हैं और लड़ने के कारण सींग जो है वो उलझ जाते हैं, टूट जाते हैं, एक दूसरे पशु को शारीरिक रूप से भी क्षति पहुंचाते हैं। तो इससे बचने के लिए क्या किया जाता है, पशु के अंदर सींग रोधन किया जाता है। दूसरा, एक पशु में कई तरह की बीमारियां पाई जाती है, सींगों से संबंधित होती है। जैसे गाय की एक नस्ल होती है कांकरेज नस्ल है। कांकरेज नस्ल में 90% सींग कैंसर पाया जाता है। क्या पाया जाता है? सींग कैंसर पाया जाता है। तो उसमें सींग कैंसर हो ही नहीं, इससे बचने के लिए क्या कर दिया जाता है, पशु में सींग रोधन कर दिया जाता है। इसके अलावा कुछ पशु जो होते हैं उनको सुंदर दिखाने के लिए, उनको आकर्षक बताने के लिए भी क्या किया जाता है, पशु में सींग रोधन किया जाता है। तो इस तरीके से कई रीजन होते हैं। एक उनकी केयर करना है वो भी इजी हो जाता है, क्योंकि सींग होते हैं तो पशु के मारने का खतरा रहता है, डर रहता है। इसके कारण जो आ, उसको पालने वाले लोग हैं वो भी जो है उनके अंदर भी कई तरह से चोट लग जाती है। तो इस तरीके से इन सब चीजों से बचने के लिए, इन सब कारणों के कारण पशुओं में सींग रोधन किया जाता है। सींग रोधन के पांच तरीके एक बार वापस से अपन रिपीट कर लेते हैं, रिवाइज कर लेते हैं। पहला तरीका आता है रासायनिक विधि, दूसरा गर्म छड़ द्वारा, तीसरा इलेक्ट्रॉनिक डीहॉर्नर, फोर्थ आता है इलास्ट्रेटर या रबर बैंड मेथड, और फिफ्थ आता है आरी द्वारा। अब इसके अंदर पहला अपन बात करें कि रासायनिक विधि है वो कौन से पशुओं में प्रचलित है, तो गाय और भैंस के अंदर। गाय और भैंस के अंदर पूछा जाए सबसे बेस्ट मेथड कौन सा है, तो रासायनिक विधि होती है। किस उम्र में करते हैं सींग रोधन? सात से पंद्रह दिन की आयु में करते हैं। इसके बाद आता है कि ये कैसा तरीका है, तो वैज्ञानिक तरीका भी है, इसी कारण सबसे बेस्ट तरीका भी माना जाता है। कौन सा रसायन उपयोगी होता है, तो कास्टिक पोटास और सोडियम हाइड्रोक्साइड। अगर दोनों ऑप्शन में आए तो कास्टिक पोटास राइट आंसर करना है। नेक्स्ट देखते हैं अपन गर्म छड़ द्वारा। इसमें गर्म छड़ काम में लेते हैं, लेकिन ये सुरक्षित तरीका नहीं है, अच्छा मेथड नहीं माना जाता है, क्योंकि पशु जो है इसमें डैमेज होने का डर रहता है, उनके अंदर कीड़े पड़ जाते हैं, इस कारण बेस्ट मेथड नहीं है। थर्ड पढ़ते हैं अपन electronic dehorner method. Electronic dehorner method है, इसके अंदर जो डी हॉर्नर इक्विपमेंट है उसको क्या किया जाता है, एक हजार डिग्री फ़ारेनहाइट पर उसको गर्म किया जाता है, और गर्म करने के बाद पशु की जो सींग कलिका होती है उस पर सिर्फ कितने टाइम के लिए रखते हैं, दस सेकंड के लिए रखते हैं, जिससे सींगों की कोशिकाएं हैं वो जल जाती हैं और सींग आगे ग्रोथ नहीं कर पाते, उनकी ग्रोथ रुक जाती है। इसी को क्या कहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक डी हॉर्नर विधि कहते हैं। इसके बाद अपन बात करते हैं इलास्ट्रेटर या रबर बैंड विधि। इलास्ट्रेटर या रबर बैंड विधि है, ये छोटे सींग वाले पशुओं में उपयोगी होती है। सींगों की लंबाई कितनी छोटी होनी चाहिए, तो 10 सेंटीमीटर तक सींग लंबे होने चाहिए। समय है वो कितना लगता है, तीन से छह सप्ताह का समय लगता है। और कौन से पशुओं में उपयोगी होती है, तो मुख्य रूप से भेड़ और बकरी की अंदर ये उपयोगी तरीका होता है। अगला बात करते हैं, पांचवा तरीका आता है आरी द्वारा सो मेथड इसको कहते हैं। ये विधि है वो अधिक उम्र वाले या बड़े सींग वाले पशुओं के अंदर उपयोगी होती है। या तो जिनके सींगों की लंबाई बड़ी होती है, कुछ पशु जो है वो कम उम्र में भी सींगों की लंबाई ज्यादा बड़ी हो जाती है, तो उनको इस तरीके से उनकी केयर करने के लिए, उनको अच्छे से रखने के लिए उनके सींग रोधन कर दिया जाता है, तो ये भी कर देते हैं। तो ये अपने पांच तरीके हैं जो अपने इस सींग रोधन के तरीके हैं। इसके बाद अपन देखते हैं कि अपने क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन करने से पहले, सॉल्व करने से पहले बता देती हूँ आपकी जो नेक्स्ट क्लास है वो सोनू सर की क्लास है, इसके 10 मिनट बाद आपकी क्लास होने वाली है, तो उससे पहले अपन क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए क्या क्या क्वेश्चन इस टॉपिक से बनते हैं। फर्स्ट अपन बात करते हैं, पहला तरीका पूछा जाता है सींग रोधन का सबसे उपयुक्त तरीका। पहला क्वेश्चन है सींग रोधन का सबसे उपयुक्त तरीका कौन सा है? तो सींग रोधन का सबसे उपयुक्त तरीका क्या है? देखा अपन ने पहला तरीका देखा था, कौन सा तरीका उपयुक्त है? रासायनिक विधि सबसे बेस्ट मानी जाती है, रासायनिक विधि। फिर अगला क्वेश्चन पूछा जाता है पशु में सींग रोधन हेतु कौन सा रसायन उपयोगी होता है? डीहॉर्निंग के लिए, डीहॉर्निंग हेतु कौन सा रसायन है वो उपयोगी होता है? कौन सा रसायन उपयोगी होता है? तो कौन सा रसायन उपयोगी होता है? तो बात करिए अपन ने, दो रसायन होते हैं, दोनों ऑप्शन में आए तो क्या करना है? KOH करना है, कास्टिक पोटाश करना है। इसके बाद अगला थर्ड क्वेश्चन क्या पूछा जाता है एग्जाम में, सींग रोधन हेतु कौन सा यंत्र काम में लेते हैं? सींग रोधन हेतु कौन सा यंत्र काम में लेते हैं? हेतु कौन सा यंत्र काम में लेते हैं? तो कौन सा यंत्र काम में लिया जाता है? अपन ने देखा अभी थोड़ी देर पहले, इलेक्ट्रॉनिक डी हॉर्नर यंत्र काम में लेते हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक भी नहीं आए तो डी हॉर्नर यंत्र है वो ऑप्शन में आ सकता है। ये अपना नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया। इसके बाद अगला क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है पशु के अंदर? ये तो अपन ने देखा जो फर्स्ट मेथड है उससे देखा। दूसरा पूछ सकते हैं डी हॉर्निंग के लिए या डिसबडिंग के लिए उपयुक्त उम्र क्या होती है? डिसबडिंग, डी हॉर्निंग या सींग रोधन एक ही आ, बात होती है। डिसबडिंग के लिए उपयुक्त उम्र कितनी है, के लिए उपयुक्त उम्र पूछी जाती है। तो उपयुक्त उम्र क्या होती है? सात से पंद्रह दिन या एक से दो सप्ताह, वन टू टू वीक्स भी अपन कह सकते हैं। ये अपना थर्ड क्वेश्चन। इसके बाद अगला अपन बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है कि बड़े सींग वाले पशुओं में उपयोगी तरीका, बड़े सींग वाले पशुओं में उपयोगी तरीका कौन सा है? बड़े सींग वाले पशुओं में उपयोगी तरीका, तो उपयोगी मेथड कौन सा है, उपयोगी विधि कौन सी है बड़े सींग वाले पशुओं में? आरी विधि है जिसके द्वारा सींग रोधन किया जाता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है, या तो सींगों की लंबाई दे देगा कि 10 सेंटीमीटर तक लंबे सींग, या फिर पूछ सकते हैं कि छोटे सींग वाले पशु में उपयोगी विधि कौन सा है, तो छोटे सींग वाले पशुओं में उपयुक्त विधि कौन सी है। तो छोटे सींग वाले पशुओं में उपयुक्त विधि कौन सी मानी जाती है? अभी अपन ने देखा इलास्टेटर या रबर बैंड विधि इसके लिए बेस्ट मानी जाती है। तो इस तरीके से क्वेश्चन है वो इस टॉपिक में से बनते हैं। इसके अलावा डी हॉर्नर से पूछा जा सकता है, डी हॉर्नर यंत्र को कितने तापमान पर गर्म करते हैं? डी हॉर्नर यंत्र को कितने तापमान पर गर्म किया जाता है, कितने तापमान पर सींग रोधन करते हैं, तो 1000 डिग्री फ़ारेनहाइट पर इसको गर्म किया जाता है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है, अभी कितने क्वेश्चन हो गए अपने, सेवन हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं, एट क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है कि पशु में डी हॉर्नर, इलेक्ट्रॉनिक डी हॉर्नर यंत्र द्वारा सींग रोधन में कितना समय लगता है। डी हॉर्नर यंत्र द्वारा सींग रोधन में कितना समय लगता है, सींग रोधन में समय कितना लगता है, तो कितना समय लगता है, दस सेकंड का समय लगता है। कितना समय लगता है, सिर्फ दस सेकंड का समय लगता है। इसके अलावा पूछ सकते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ सकते हैं, रबर बैंड विधि है या इलास्ट्रेटर विधि में कितना समय लगता है सींग रोधन में, रबर बैंड विधि में सींग रोधन में कितना समय लगता है, तो कितना समय लगता है, तीन से छह सप्ताह का समय लगता है। तो इस तरीके से इस टॉपिक में से अपने क्वेश्चन बनते हैं। हर एक पॉइंट से, हर एक मेथड से क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, सभी तरह के क्वेश्चन हैं वो मैंने आपको करके बता दिए हैं। आज के लिए अपन इतना ही पढ़ेंगे, बाकी का अपन नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। इस क्लास के बाद सोनू सर की क्लास होने वाली है जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।